और तीटरा मौका यही रहेगा जितने भी सिख्षामित्र हैं उसमें दो केटेग्री है एक तो वह है जो स्टेट या सिटेट पास कर चुके हैं प्राइमरी का और दूसरे वह हैं जो नहीं कर पाएं है जैसा कि कोड़ने कहा दो मौके देने को दो मौके हो चुके हैं पूरे और देने की बात कही गई है वह तीसरा मौका वैसा नहीं हो सामित्र उनको दुरस्त बीटी सी कराए गया है और यह आप लोग प्रैमरी के लिए इलिजबल हैं चाहिए वह कि राजी का हो भरती या फि गलते हैं थे अलो बोलिए अधर मैं विश्वान बोल रही हूं बताएं इस सर में सब्सक्राइब को संधार यह जाए हैं और मेरा सिटेट भी के लिए हैं और अधर और यह उसकी रिक्वाइमेंट है जासे कि टीपिसेंट मार्व में चाहिए वो भी है सब्सक्राइब कर लिए प्रैमरी का उसमें सीटेट और बीया डीयेलेड या बिची किया है तो आप्री में तो आप लोगों को कराये गया है दूरस्त बीटिसी प्रैमरी टीटि सीटेट डेने के लिए और आपने दिया है और जो जो सर्ते हैं वो फूरी कर रही है तो भर सकती है बिल्कुल कि जैसे कि हमारी दुरस्ट ठीक्सा है ना इसलिए कोई रेगुलर पढ़ाई करे या फिर दुरस्त माध्यम से करें सब इकवल है ठीक है डिफ्रेंस तब आता है जब वहाँ पर जैसे की सीटेट आप देखेंगे वहाँ साफ साफ लिखाता है दो वर्सी कोर्स ठीक है तो अब जैसे एनाइस डीलेड़ वाले हैं तो वह उसके अंतरगत नहीं आते हैं लेकिन जो अने डियलेड है या बीटीसी है या दूरस्ती सी है इसारे को दो साल के कराये गया है और आप लोग का जितने भी सिक्षा मित्र उनको दूरस्त ब्टीसी कराया गया है और यह आप लोग प्राइमरी के लिए इलिजबल है चाहिए वह कि राजी का हो भरती या फिर केंद्र का हो दोनों में आप जो है अविदन कर सकती है तो अभी जो के भी काया है उसमें देख लीजिए परसेंटेज जो बता रही है क्या मांगा है इंटर वगर में वह स साइड में भेजेंगे आप लोगों को अगर हो भी जाता है बाइतन देखें पूरी भरती जो है वह करीब साड़ेश्य हजाग प्रैमरी में पद हैं और यह पूरे भारत की है ठीक है तो जब आपका रिजल्ट निकल जाएगा आप सेलेक्ट हो जाएंगी तो केंद्री वि कि अब नौक्री तर्ना है या नई करना ते जब आउपано उपेस्की है कि अन्दर मिल जाएं मिल जाए मिल मिल है मिल होrias़गत है उसक्ता योपी को ऐंही जने मिल है कुछ भी तो जब प्रिजल निकलेगा उसके बाद जब सीट दिया जाएगा कहां पर नुक्ति दे रहे हैं वो तो तब होगा और वैसे महिलाओं को बहुत दूर नहीं भेजते हैं और चब एक कोश्चन और था एक क्या मतलब जैसे कि इंग्लिस जो हमारी लेंग्विज़ है कि आइस तॉप यह ज़ादा है वहाँ आप इस तुप जब जयते हैं कहां पर बंद जैसे कि इंडरी और देमो दोनों ही होते हैं तो उसमें क्या मतले इंग्लिस में हम फर्टाफ ह होना ज़रोरी है हिंदी में भी करते हैं इंग्लिज हिंदी संस्कीत पुर्दू तमिल कन्णर ये सब सिर्फ एक भासा है ठीक है और भासा क्या होता है अपने मन के विचार या भाव जो कुछ भी हमारे अंदर है उनको व्यक्त करने का माध्यम है इसे ज्यादा कुछ भी नही है ऐसा नहीं है कि इंग्लिज को बहुत ज्यादा या आई-श्याइश में इंग्लिज को बहुत ज्यादा महतों दिया जा रहा है भासा आप जिसमें कमफर्टेवल हूं जिसमें आपको लगता हो कि आप अपनी बात अच्छे तरीके से रख सकती है इंटर्व्यू में उसी उसी आप ब्धाइँ और अपनी बात आराम से कह सकते हैं अब अइसी आंफार को क्या मतलब है कि हम श्लिया लेकिन अपनी बात को हम रखनी पारहें हैं तो जब अपनी बात कर रखने की वो हम जब रखेंगे नहीं वो समझ ही नहीं पाएगा तो फिर बुकिन पर आपको जो है जज करेगा तो रिचे करेगी तोória कोई कुछ बॉलता है को इसनल अघर आपको लगता है कि आप इंगलिस अच्छी बोल सकती हैं आफ एंग्लिस में फ्लुएंट हैं तो आप जाएए अधरवाई आप बिल्प्वल भी प्रयास मत कीजिए आप जैसे घर में बात करती हैं जैसे आभी कौन पर बात कर रही हैं हम लोग जैसे बात करते हैं कि नॉर्मली हिंदी बोलते हैं लेकिन हिंदी में हम लोग अपने इंग्लिस के वर्ट भी यूज कर लेते हैं कोई दिक्कत नहीं है आप ऐसे बोलिए कोई दिक्कत नहीं है आप या तो सुद्ध हिंदी बोलने कोशिस करेंगी तो दिक्कत होगा आप इंग्लिस नहीं बोलती है और इंग्लिस बोलने कोशिस सब्सक्कारिब जयाए उसका आपसा kırm कजOUT रहा हैं कि ईभ्यक्ति चुन यह दिंस्कारों छाएंगा basement उनके अनुसार 100 परसें नहीं होते हैं कोई भी व्यक्ति चाहिए ठीचिंग में जा रहा हो चाहिए आर्मी में जारा हो कहीं भी जाता है वह बिल्कुल कुरा होता है उस फिल्ड की चीजंगें उसे उमीद नहीं कि या सकते हैं कि उसे पहले से ही आती होगी हर चीज लोगों उससे फाइट करके आ रही है आपने पास किया आपने जो एक्जाम होगा वो एक्जाम पास कर लिया इंटर्व्यू में गई तो आपका देखेंगे कि आप अपनी बात को कितने सहज तरीके से रख पा रही है आप अपनी बात के लिए लिए दे पा रही है नहीं दे पा रही है कि इसी कठीन विशय को आसान बना पा रही है यह सब की चेक करते हैं तो सारी बातें सब के छोड़ दीजे पूरे भारत में कहीं भी भे सकता है उसके बाद आप कीजिएगा कि जाना है कि नहीं जाना है वैसे जो मिजोरम अगरे की बात हो रही है तो अभी केंजी विदेले पिछले कुछ सालों से नौर्थिस्ट का अलग से भरती लेक्याने है लगा है नौर्थिस्ट में उधर की वेकंसी अलग से निकालने लगा है और उसमें ब्रील्फ करते हैं उनको पूरी लाइफ नौर्थिस्ट में रहना है अगर पियर्स जायएगा वहाँ पर बिहार राज-थ्तान वहाँ आउत था जायेगा जाय。 तो उसमें नहीं मिलेगा लेकिन यह जो है इसमें पूरे भारत में कोई भी राज्या को मिल सकता है और टांसफर के भी वहाँ पर नीतियां बनी हुई है दो साल बार टांसफर देते हैं अगर हो भी गया तो भी आप नौक्री जाइन कर लेंगी एक साल दो साल जो है वहां केंडरि विद्याले और यह केंडर की नौक्रें इसलिए करते हैं कि कंशम अलग राज उनको घूमने को मिल जाएगा भारत देखने को मिल जाएगा वहां रहेंगे अपना काम करेंगे दो चार दिन चुप्तियां होंगे आसफास घूमेंगा हम खुद रहे हैं नागा लैं मुख मुख जगह देखेंगी चली आएंगी तो अच्छी बात है नहीं को में देखते हैं परियास्तों करेंगे हैं कि हम निकल जाएं सबसे पहले इंपॉर्टेंट है फॉर्म डालना आप सारी जो है उसके लिजबिल्टिंग क्रेटेरिया जो है उसे कंप्लीट कर रहे हैं फॉर्म डालिए प्यारी कीजिए एक्जाम दीजिए फॉर्म डाल देती है अब तश्कीर लेकिन में में नहीं पूछा दागी कई आप दाल दीजिए वाहा कि या तो नहीं होगा है बस यह कि वह सामने आने का वक्त अब आ रहा है करीब अभी तक सामने नहीं था अब आने जा रहा है जैसा कि कोड ने कहा रहा है दो मौके देने को दो मौके हो चुके हैं पूरे और जो तीसरा मौका देने की बात कही गई है वह तीसरा मौका वैसा नहीं होगा जब दो मौ सामनी आने जा रही है तीसरा एक हां इंटर्व्य वो माथाला या between अभी यह होना है जो हम बताते हैं होना है जो हम बताते हैं लिए इंटर्वय होगा ही होगा यह 100 परसेंण नहीं कहा जाता लेकिन फिर यारी रखे और तीसरा मौका यही रहेगा जितने भी सिख्षामित्र हैं उसमें दो केटेग्री है एक तो वह है जो प्रैम्री का और दूसरे वह हैं जो नहीं कर पाएंगे पास तो जो पास कर चुके हैं वह प्रैम्री में पढ़ाएंगे तो वहां के अनुसार को पेमेंट मिलेगा तोड़ा सब्सक्राइब होगा पांच छेजार साथ जो भी डिप्रैम्री में मिल रहा है तो वहां मिलेगा चालीस अड़तीस ऐसे कुछ रहेगा लेकिन लगभग ठीक ठाक पेमेंट रहेगा तीस पैटिस को उपर ही रहेगा प्री सब्सक्राइब हो रही थी पता नहीं भरा जाएगा नहीं होगा अगर पढ़ा लिखा होगा तो कोई जरूरी नहीं है कि वह सिक्षा के चेत्र की जानकारी रखता हो पूछ लिए उनसे पूछना है पूछ लिजे लेकिन पूरी तरह भरोसा नहीं किया जा सकता उनके उपर कि वह सही जानकारी रखते होंगे इसलिए दोस्तर आपकी बातों पर हमें पूरे भरोसा इसलिए हमने आपको मैसिज लोडा ता सर अब हम कर सकते हैं इसी फिल्ड से हैं इसी फिल्ड के बारे में मेसा बात करते रहते हैं इससे समझ देते हर्ची जानकाई देते रहते हैं तो हमारे जानकारी में जो भी आता है तो कोशिस अपने दप सही रहता है जो सही जानकारी है वोही दिया जाए अब जानकारी किसी को अच्छी लगे कडवी लगे जो सच है वो बता देते हैं हाँ जी, होता है, धन्रेवाद आपका, आपको आप निसलेटेटाइए, चाहिए ठीक है दक्ता, अशररब।